हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आप भी अमेज़न से कोई प्रोडक्ट खरीदने जा रहे हैं लेकिन वहां पर आपको बजाज ईएमआई कार्ड का, Bajaj Finserv कार्ड का आपको ऑप्शन दिख ही नहीं रहा है, आपके भी मन में सवाल चल रहा होगा आखिर हम लोग कोई बजाज से प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं ईएमआई पे तो वो कार्ड का ऑप्शन क्यों नहीं दिखा रहा है। तो देखिए, अगर आप कोई प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं तो उसमें आप लोग शुरुआत में ही चेक कर सकते हैं कि आपका बजाज का कार्ड वहां पर सपोर्ट करेगा या नहीं करेगा। बेसिकली मैं आप लोग को बताना चाहूँगा, सभी प्रोडक्ट के साथ यहाँ पर जो है बजाज कार्ड का या किसी भी यहाँ पर जो ईएमआई जो बैंक या क्रेडिट कार्ड देता है उसमें टाई अप नहीं होता है, तो इसलिए आपको सभी प्रोडक्ट पे आपको नहीं दिखाया जाता है। जैसे यहाँ पर मैं कोई मोबाइल फ़ोन खरीदता सर्च करता हूँ, सिर्फ मोबाइल में लिख के सर्च करता हूँ, आप कोई प्रोडक्ट सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये मोबाइल फ़ोन है, अगर मैं इस मोबाइल फ़ोन को खरीदना चाहता हूँ तो अगर तो यहाँ पर ये बजाज के कार्ड पर, बजाज के कार्ड पर ईएमआई पर उपलब्ध है कि नहीं है, तो इसके लिए नीचे आइएगा तो यहाँ पर आपको ईएमआई ऑप्शन दिखा था, आप इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर आप लोग को ये देख सकते हैं, साफ साफ दिखा दिया जाएगा कि आप लोग को ये बजाज के कार्ड पर उपलब्ध है या नहीं है। देख सकते हो ऊपर में ही आपको बजाज फिनसर्व दिखा रहा है, तो यहाँ पर Bajaj Finserv ईएमआई पे ये प्रोडक्ट आप लोग खरीद सकते हैं। वहीं अगर आप लोग कोई दूसरा प्रोडक्ट देखते हैं, जैसे मान लीजिए ये एप्पल का मोबाइल फ़ोन है और यहाँ पर मैं देखना चाहता हूँ ईएमआई ऑप्शन पे मैं क्लिक करके कि ये उपलब्ध है या नहीं है बजाज के ईएमआई कार्ड पर, तो सिंपल आपको ईएमआई ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिखा दिया जाएगा, देख सकते हैं आपको बजाज कार्ड का ऑप्शन आपको कहीं पर नहीं दिख रहा होगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं बजाज कार्ड का ऑप्शन कहीं पर नहीं दिखा रहा है। तो अगर आपको बजाज कार्ड का ऑप्शन नहीं दिखा रहा है तो आप लोग इस प्रोडक्ट को नहीं खरीद सकते हैं बजाज कार्ड पर। इस बात आपको ध्यान रखना इस बात का। बस आपको ये ऑप्शन आपको पता होना चाहिए, सभी प्रोडक्ट पे सभी बैंक का या क्रेडिट कार्ड का या ईएमआई कार्ड का यहाँ पर ऑप्शन उपलब्ध नहीं रहता है। देख सकते हैं किसी में अमेजोन का आईसीआईसीआई क्रेडिट कार्ड पर मिलता है, किसी के एसबीआई, किसी प्रोडक्ट पे एसबीआई के कार्ड पर मिलता है। तो अगर आपको बजाज कार्ड आपके पास है, Bajaj Finserv ईएमआई कार्ड है और आपको यहाँ पर ऑप्शन नहीं दिखा रहा जिस प्रोडक्ट में, उस प्रोडक्ट को आप लोग बिल्कुल नहीं खरीद सकते हैं। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो आज की इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।